नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Sanodiya 91 पर। मैं हूं आपका दोस्त राजन सनोडिया। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं GK के super hundred very very most important question जो सभी एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं। यकीन मानिए दोस्तों, अगर आप इस वीडियो को पूरा देख लेते हैं तो 100 में से आपको कम से कम 4 या 5 क्वेश्चन आप कोई भी एग्जाम देंगे जिसमें GK और सामान्य ज्ञान आता है 100% देखने को मिलेंगे। तो आइए दोस्तों, शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से। क्वेश्चन नंबर 1 है, अकबर का मकबरा कहाँ पर स्थित है? यूपी पुलिस कांस्टेबल में आया हुए सवाल है, ठीक है। तो अकबर का मकबरा कहाँ पर है? चार ऑप्शन दिए हुए हैं, आगरा, सिकंदरा, दिल्ली या सासाराम। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर था ऑप्शन नंबर बी, सिकंदरा। अकबर का मकबरा कहाँ पर स्थित है? सिकंदरा में अकबर का मकबरा स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 2, भारत के राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाता है? प्रधानमंत्री दिलाते हैं, राष्ट्रपति दिलाते हैं, सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश दिलाते हैं या उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश दिलाते हैं? भारत के राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाता है? तो याद रखना दोस्तों, भारत के राष्ट्रपति को शपथ दिलाते हैं सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, यानी कि chief justice of supreme court, ठीक है। सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश भारत के राष्ट्रपति को शपथ दिलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन नंबर 3, भगवान महावीर के बचपन का नाम क्या था? बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बड़ा कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन है, बार बार पढ़ते हैं लेकिन हमको क्या होता है, कंफ्यूजन होता है। भगवान महावीर के बचपन का नाम क्या था? याद रखना, भगवान महावीर की बात हो रही है, जैन धर्म से संबंधित क्वेश्चन है। भगवान महावीर के बचपन का नाम था वर्धमान। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 4, भारत में प्रोजेक्ट एलिफेंट की शुरुआत कब हुई थी? अब देखिए प्रोजेक्ट एलिफेंट लिखा है, देखिए हिंदी में इसको क्या बोलेंगे, हाथी परियोजना या हाथी प्रोजेक्ट भी कह सकते हैं। लेकिन जैसा क्वेश्चन एग्जाम में आया था वैसा ही मैंने आपके सामने लेकर आया हूं। भारत में प्रोजेक्ट एलिफेंट की शुरुआत कब हुई थी? आजकल क्या कर होता है कि क्वेश्चन मिक्स आ जाते हैं, आधा हिंदी में आधा अंग्रेजी में। तो भारत में प्रोजेक्ट एलिफेंट की शुरुआत कब हुई थी? याद रखना 1992 में हुई थी, 1992 में हुई थी। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। आपको पता होगा दोस्तों, भारत में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत कब हुई थी? प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत होती है 1973 में, ठीक है। और ये प्रोजेक्ट एलिफेंट है, इसकी शुरुआत होती है 1992 में, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 5, गौतम बुद्ध के पुत्र का नाम क्या था? ठीक है, अभी मैंने आपको पिछला क्वेश्चन में बताया था कि महावीर के बचपन का नाम क्या था, वर्धमान था, ठीक है।
अब पूछ रहा है गौतम बुद्ध के पुत्र का नाम क्या था? तो गौतम बुद्ध के पुत्र का नाम दोस्तों याद रखना राहुल था। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। गौतम बुद्ध के पुत्र का नाम क्या था? राहुल था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर छह, नगर पालिका अध्यक्ष अपना इस्तीफा किसे देता है? चार ऑप्शन दिए हुए हैं, उपाध्यक्ष को देता है, सदस्य को देता है, कलेक्टर को देता है या जिला पंचायत अध्यक्ष को देता है। तो याद रखना जो नगर पालिका का अध्यक्ष होता है ना, ये अपना इस्तीफा किसको देता है? कलेक्टर को देता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अभी आया हुआ लेटेस्ट क्वेश्चन है। ठीक है, नगर पालिका अध्यक्ष अपना इस्तीफा कलेक्टर को देता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। गौतम बुद्ध सिद्धार्थ को किस वृक्ष के नीचे ज्ञान प्राप्त हुआ था? ठीक है, तो चार ऑप्शन दिए हुए हैं, आम के नीचे, पीपल के नीचे, नीम के नीचे या कटहल के नीचे। तो जो गौतम बुद्ध या सिद्धार्थ थे, इनको पीपल वृक्ष के नीचे क्या प्राप्त हुआ था? ज्ञान प्राप्त हुआ था। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। गौतम बुद्ध यानी कि सिद्धार्थ को पीपल वृक्ष के नीचे ज्ञान प्राप्त हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ, रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? ठीक है, रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो याद रखना रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान राजस्थान राज्य में स्थित है। और किसके लिए प्रसिद्ध है? साइबेरियन सारस के लिए प्रसिद्ध है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, जो साइबेरियन सारस है वो रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान राजस्थान में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तृतीय बौद्ध संगीति किसके शासनकाल में संपन्न हुई थी? मैं देखिए यहाँ पर पहली या दूसरी की बात नहीं कर रहा हूँ, मैंने कल के क्वेश्चन में आपको द्वितीय बताया था। ठीक है, आज तृतीय बता रहा हूँ। अगर आप रेगुलर वीडियो देखोगे तो 10 दिन में आप GK के सम्राट बन जाओगे, आपको अधिकतर क्वेश्चन मेरे वीडियो से देखने को ही मिलेंगे। तृतीय बौद्ध संगीति किसके शासनकाल में संपन्न हुई थी? तो याद रखना अशोक के शासनकाल में संपन्न हुई थी तृतीय बौद्ध संगीति। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। संघ लोक सेवा आयोग यानी कि यूपीएससी के अध्यक्ष और सदस्यों को हटाया जाता है, किसके द्वारा हटाया जाता है, ये क्वेश्चन पूछ रहा है। ठीक है, तो यूपी के यूपीएससी के जो अध्यक्ष और सदस्य है ना, इसको राष्ट्रपति के द्वारा हटाया जाता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। याद रखना संघ लोक सेवा आयोग के जो अध्यक्ष और सदस्य है, अगर इनको कभी हटाया जाता है तो राष्ट्रपति के द्वारा हटाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में कितने स्थायी सदस्य देश हैं? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पांच स्थायी सदस्य देश हैं। अब वो पांच स्थायी सदस्य देश कौन-कौन से हैं? ए, बी, सी और एफ और क्या हो गया आर. ठीक है, ए से अमेरिका, ठीक, बी से ब्रिटेन, सी से चाइना, ठीक है, एफ से फ्रांस और आर से रूस। ये पांच स्थायी सदस्य देश हैं संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश की सीमा नेपाल, भूटान और चीन से लगती है? ये सवाल है, ठीक है। तो याद रखना दोस्तों, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सिक्किम। ठीक है, सिक्किम राज्य की सीमा याद रखना नेपाल से भी लगती है, भूटान से भी लगती है और चीन से भी लगती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तेरह, संसद का सबसे लंबा सत्र कौन सा होता है? इस प्रकार के क्वेश्चन आपको लूसेंट उसेंट में देखने को नहीं मिलते हैं, ठीक है। मैं पूरे हिंदुस्तान में जितने भी एग्जाम होते हैं सभी के पेपर अरेंजमेंट करता हूं और उसके बाद क्वेश्चन छांट छांट के आपके लिए लेकर आता हूं, ठीक है, ताकि स्टूडेंटों को इधर उधर भटकना ना पड़े। संसद का सबसे लंबा सत्र कौन सा होता है? संसद का सबसे लंबा सत्र होता है बजट सत्र। ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर होगा, ठीक है। संसद का सबसे लंबा सत्र कौन सा होता है? बजट सत्र होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूपीएससी यानी कि संघ लोक सेवा आयोग के गठन की मंजूरी किस अनुच्छेद के तहत दी गई है? तो याद रखना, यूपीएससी के गठन की मजदूरी मंजूरी दी गई है अनुच्छेद 315 के तहत। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, बिंदुसार के शासनकाल में अशांति कहां पर फैली हुई थी? तो बिंदुसार के शासनकाल में अशांति कहां पर फैली हुई थी? तक्षशिला में फैली हुई थी। तक्षशिला में क्या हुआ था? विद्रोह हो गया था। और किसको भेजा गया था? अशोक को भेजा गया था, ठीक है, याद होगा ना। चलिए, बिंदुसार के शासनकाल में अशांति कहां पर फैली थी? तक्षशिला में फैली थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सोलह। क्वेश्चन नंबर सोलह है दोस्तों, अक्षांश रेखाओं की कुल संख्या कितनी है? तो याद रखना, आपने ग्लोब देखा होगा, ग्लोब में जो आड़ी रेखाएं होती हैं ना, उनको कहा जाता है अक्षांश रेखाएं, ठीक है, और जो खड़ी रेखाएं होती हैं उनको कहा जाता है देशांतर रेखाएं। तो यहाँ अक्षांश रेखाओं की कुल संख्या पूछ रहा है, तो अक्षांश रेखाओं की कुल संख्या ऑप्शन नंबर बीस का सही उत्तर होगा एक सौ इक्यासी है, क्योंकि जीरो वाली बीच में होती है और बाकी कितनी 180 ऊपर और 180 नीचे होती हैं। तो 180 और 180 कितनी हो जाएंगी भाई साहब? 90 और 90 कितनी हो जाएंगी? सॉरी 90 होती हैं, ठीक है, 90 होती हैं। ये देखिए ग्लोब है, इसमें 20 से 0 अंश अक्षांश रेखा को विषुवत रेखा कहते हैं या भूमध्य रेखा कहते हैं। 90 ऊपर होती है और 90 नीचे होती है, तो 90 90 180 और ये एक कितनी हो जाएगी? एक सौ इक्यासी। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर होगा, ठीक है। और 360 क्या होती हैं? 360 देशांतर रेखाएं होती हैं। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, शंकर दयाल शर्मा भारत के राष्ट्रपति कब बनते हैं? ठीक इस प्रकार के क्वेश्चन भी आता है, कभी राष्ट्रपति का क्रम पूछता है और कभी पूछता है कि कब बने, ठीक है, ये क्वेश्चन पूछा गया। तो शंकर दयाल शर्मा भारत के राष्ट्रपति कब बनते हैं? देखिए उनसे रिलेटेड आपको ना कोई ना कोई यदि घटना याद है ना तो आप उसका सवाल थोड़ा आप वहां तक पहुंच सकते हैं। तो शंकर दयाल शर्मा जो भारत के राष्ट्रपति बनते हैं वो बनते हैं उन्नीस सौ बानवे में। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। शंकर दयाल शर्मा भारत के क्या बनते हैं? राष्ट्रपति उन्नीस सौ बानवे में बनते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टील मैन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? चार ऑप्शन दिए हुए हैं, जमशेद ईरानी, एम एस स्वामीनाथन, वर्गीज कुरियन या रतन टाटा। तो स्टील मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है जमशेद ईरानी को। ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। जमशेद ईरानी को स्टील मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, मथुरा कला का संबंध किस धर्म से है? मथुरा कला का संबंध किस धर्म से है? तो मथुरा कला का संबंध भाई साहब जैन धर्म से है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। मथुरा कला का संबंध किस धर्म से है? जैन धर्म से है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निर्मल चित्रकला किस राज्य की है? ठीक है, निर्मल चित्रकला किस राज्य की है? तो निर्मल चित्रकला किस राज्य की है? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, तेलंगाना राज्य की है निर्मल चित्रकला। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ब्लैक बक नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है? तो ब्लैक बक जो नेशनल पार्क है दोस्तों ये किस राज्य में स्थित है? भारत के गुजरात राज्य में स्थित है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर होगा। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गौतम बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? तो गौतम बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? सिद्धार्थ था। ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। गौतम बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? सिद्धार्थ था। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस्ताद बिस्मिल्लाह खान का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो उस्ताद बिस्मिल्लाह खान का संबंध दोस्तों शहनाई से है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। उस्ताद बिस्मिल्लाह खान का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? शहनाई वाद्य यंत्र से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो यूनेस्को का मुख्यालय दोस्तों पेरिस फ्रांस में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? पेरिस। पेरिस कहाँ पर है? फ्रांस। फ्रांस की राजधानी है पेरिस, वहीं पर यूनेस्को का मुख्यालय स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रन एंड रुइन किताब के लेखक कौन है? तो रन एंड रुइन किताब के लेखक हैं सुनील गावस्कर। ठीक है, कौन है? Sunil Gavaskar run and ruin किताब के लेखक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनुच्छेद 100 किस बारे में बात करता है? अनुच्छेद 100 किस बारे में बात करता है? कोरम के बारे में, राज्यपाल के बारे में, संसद के बारे में या राष्ट्रपति के बारे में? तो अनुच्छेद 100 दोस्तों याद रखना कोरम के बारे में बात करता है। ठीक है, कोरम के बारे में बात करता है अनुच्छेद 100। ये कोरम क्या होता है, ठीक है, ये सब चीजें मैं आपको डिटेल वीडियो में समझाऊंगा। ठीक है, अब आपको डेली एक वीडियो सुबह मिलेगा दोस्तों जिसमें आप एमसीक्यू प्रैक्टिस करोगे। ठीक है, इस प्रकार 100 क्वेश्चन लेकर आऊंगा और एक वीडियो दोस्तों समय समय पर आपको टॉपिक वाइज मिलेगा जिसमें मैं आपको सारी चीजें डिटेल से समझाऊंगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्री दिगंबर जैन लाल मंदिर किस शहर में स्थित है? तो श्री दिगंबर जैन लाल मंदिर किस शहर में स्थित है? श्री दिगंबर जैन लाल मंदिर नई दिल्ली में स्थित है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर होगा, दिल्ली में स्थित है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौद्रिक नीति समिति का अध्यक्ष कौन होता है? देखो भाई साहब, मैं एक चीज़ बता देना चाहता हूँ, ये क्वेश्चन जब एग्जाम में आएंगे ना, ठीक है, तो आप लूसेंट के भरोसे जाओगे तो लूसेंट से आपको लगभग लगभग आज के समय में 30 या 40% क्वेश्चन ही देखने को मिलेंगे एग्जाम में, ठीक है। इसके बाहर से बहुत सारे क्वेश्चन आने लगे हैं एग्जाम में, ठीक। तो आपको यदि पढ़ना है, ठीक है, तो ईमानदारी से दोस्तों पूरा वीडियो देखना है ना, एक भी क्वेश्चन स्किप मत करना। इसके बाद आप पूरे हिंदुस्तान में कोई भी एग्जाम के ओल्ड क्वेश्चन पेपर उठाओगे ना तो आप सॉल्व करने लगोगे, ठीक है। मौद्रिक नीति समिति का अध्यक्ष कौन होता है? मौद्रिक नीति समिति का अध्यक्ष होता है भारतीय रिजर्व बैंक का गवर्नर, आरबीआई का गवर्नर होता है। वित्त मंत्री, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति ये कुछ नहीं होते, ठीक है। भारतीय रिजर्व बैंक का गवर्नर मौद्रिक नीति समिति का अध्यक्ष होता है। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 29, ठीक है। अपन को 100 क्वेश्चन करना भाई साहब, है ना। क्वेश्चन नंबर 29 है, बगलीहार बांध किस नदी पर स्थित है? तो बगलीहार बांध चिनाब नदी पर स्थित है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। बगलीहार बांध किस नदी पर स्थित है? चिनाब नदी पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झुनझुन कटोरा स्मारक कहाँ पर स्थित है? झुनझुन कटोरा स्मारक दोस्तों ये आपको पता होना चाहिए, ये है आगरा में। कहाँ पर है? ऑप्शन नंबर ए, झुनझुन कटोरा स्मारक आगरा में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? तो अर्थशास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? ये तो बच्चे बच्चे को पता है कि अर्थशास्त्र का जनक एडम स्मिथ को कहा जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैदिक सभ्यता किस नदी के किनारे फली फूली? तो आपने सिंधु सभ्यता पढ़े होंगे, तो सिंधु सभ्यता तो आपको पता है कि सिंधु सभ्यता जो है सिंधु नदी के किनारे फली फूली। इसी प्रकार से वैदिक सभ्यता किस नदी के किनारे फूली फूली? तो याद रखना वैदिक सभ्यता जो है वो सरस्वती नदी के किनारे फली फूली थी। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नाबार्ड में आरबीआई की हिस्सेदारी कितनी है? ठीक है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नाबार्ड में आरबीआई की हिस्सेदारी कितनी है? तो नाबार्ड में आरबीआई की हिस्सेदारी है 0%। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर होगा। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जैन धर्म के 24वें एवं अंतिम तीर्थंकर कौन थे? तो जैन धर्म के 24वें एवं अंतिम तीर्थंकर कौन थे? तो ये थे आपके Mahavir Swami. Option number B इसका सही उत्तर होगा, ठीक है। महावीर स्वामी जो है वो जैन धर्म के 24वें और अंतिम तीर्थंकर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्थिक रूप से पिछड़े वर्ग है यानी कि जिसको हम ईडब्ल्यूएस कहते हैं के लिए 10% आरक्षण किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा लाया गया था? ठीक है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा 103वां संविधान संशोधन अधिनियम 2019। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। 103वां संविधान संशोधन 2019 के तहत दोस्तों ईडब्ल्यूएस के लिए 10% आरक्षण लाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस महाद्वीप में न्यूनतम बिंदु मृत घाटी स्थित है? मृत घाटी अवस्थित है। ठीक है, तो जो मृत घाटू है दोस्तों याद रखना, जो न्यूनतम बिंदु है, ठीक है, ये किस महाद्वीप में स्थित है? ये है आपके उत्तरी अमेरिका में। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोल गुंबज किसका मकबरा है? तो गोल गुंबज मोहम्मद आदिल शाह का मकबरा है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और पाकिस्तान के बीच कौन सी रेखा है? तो भारत और पाकिस्तान के बीच ये बच्चे बच्चे को पता है कि रेड क्लिफ रेखा है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सिंधु घाटी सभ्यता की खोज किस वर्ष की गई थी? तो सिंधु घाटी सभ्यता की खोज 1921 में होती है और कौन करते हैं? राय बहादुर दयाराम साहनी ने की थी। क्लियर, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, द्वितीय विश्व युद्ध किस वर्ष प्रारंभ हुआ था? तो द्वितीय विश्व युद्ध प्रारंभ होता है उन्नीस सौ उनचालीस से। उन्नीस सौ उनचालीस से कब तक चलता है बताइए, कमेंट करके बताइए कि द्वितीय विश्व युद्ध कब से कब तक चला था। ठीक है, मैंने बता दिया कि शुरुआत तो उन्नीस सौ उनचालीस में हुआ था। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, छकरी कहाँ का लोक संगीत है? छकरी कहाँ का लोक संगीत है? तो याद रखना जम्मू कश्मीर का लोक संगीत है छकरी। ठीक है, जम्मू कश्मीर का लोक संगीत कहाँ क्या है? छकरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस अनुच्छेद के तहत भारत में राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है? तो बताइए भारत में राष्ट्रपति शासन किस अनुच्छेद के तहत लगाया जाता है? अनुच्छेद 356 के तहत दोस्तों याद रखना भारत में राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है। अनुच्छेद 356 के तहत भारत में राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, चाणक्य किसका प्रधानमंत्री था? तो चाणक्य दोस्तों याद रखना ये चंद्रगुप्त मौर्य का प्रधानमंत्री था। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की बारहवीं पंचवर्षीय योजना की समय अवधि क्या थी? तो भारत की बारहवीं पंचवर्षीय योजना जो है दोस्तों इसकी समय अवधि थी ऑप्शन नंबर डी 2012 से लेके 2012 से लेके 2017 तक दोस्तों भारत की बारहवीं पंचवर्षीय योजना की समय अवधि थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आ सुटेबल बॉय पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो आ सुटेबल बॉय पुस्तक के लेखक हैं Vikram Seth. Option number D इसका सही उत्तर होगा। विक्रम सेठ जो है दोस्तों आ सुटेबल बॉय पुस्तक के लेखक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष थे कौन थे बताइए मुझे? राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष बनते हैं Fazal Ali. Option number D इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस अनुच्छेद के तहत अस्पृश्यता का अंत कर दिया गया? जो छुआछूत का अंत किया गया वो किस अनुच्छेद के तहत किया गया? तो अनुच्छेद 17 के तहत दोस्तों याद रखना अस्पृश्यता का अंत कर दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 48, किस अनुच्छेद के तहत उपाधियों का अंत कर दिया गया? तो उपाधियों का अंत दोस्तों अनुच्छेद 18 के तहत कर दिया गया। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जैन धर्म के संस्थापक एवं प्रथम तीर्थंकर कौन थे?
तो जैन धर्म के संस्थापक और प्रथम तीर्थंकर कौन थे? ऋषभ देव थे। ठीक है, कौन थे? ऋषभ देव थे। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है 10 दिसंबर को। ठीक है, ये होगा दोस्तों आपके 50 क्वेश्चन। ठीक, लेकिन वीडियो लगभग दोस्तों 20 मिनट का हो चुका है, है ना। तो मैं चाहता हूं कि 20 मिनट के वीडियो में अगर आपको 50 क्वेश्चन सीखने को मिले हैं, ठीक है, तो अगर मैं अब देखिए मैंने पूरे क्वेश्चन अपने पास हैं, ठीक है, पूरे 100 तक क्वेश्चन हैं, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर एक ही वीडियो में बनाऊंगा तो वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा। ठीक है, इसलिए दोस्तों ये भी हम नेक्स्ट क्लास में देखेंगे, है ना, क्योंकि ज़्यादा बड़ा वीडियो हो जाता है दोस्तों तो एडिटिंग करने में मुझे बहुत समस्या होती है। ठीक है, क्योंकि मेरे पास ऐसे कोई संसाधन नहीं है जिससे मैं अच्छे से एडिटिंग कर सकूं, इसलिए थोड़ी प्रॉब्लम होती है मुझे। ठीक है, तो आज 50 क्वेश्चन मैं समझता हूँ सफिशेंट है। ठीक है, 50 क्वेश्चन मैं नेक्स्ट वीडियो में दे दूंगा। ठीक, तो चलिए दोस्तों, अगर आपको मेरी मेहनत पसंद आई होगी, ठीक है, दिन भर क्वेश्चन लिखता हूँ दोस्तों, टाइप करते रहता हूँ जब भी समय मिलते रहता है, और आपके लिए कंटेंट बेहतर से बेहतर लाने की कोशिश करता हूँ। ठीक, चलिए एक क्वेश्चन आपसे ज़रूर पूछूंगा दोस्तों मैं। ठीक है, ये क्वेश्चन अगर आपको पता होगा इसका आंसर तो कमेंट करके बताना, निम्न में से किस शासक की मृत्यु पोलो खेलते समय घोड़े से गिरकर हुई थी? चार ऑप्शन दिए हुए हैं, सिकंदर लोदी, जलालुद्दीन खिलजी, फिरोज शाह तुगलक या कुतुबुद्दीन ऐबक। ठीक है, अगर आपको इस सवाल का जवाब पता होगा तो कमेंट करके जरूर बताना, और वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक कर देना भाई। ठीक है, और चैनल में पहली बार आए होगे तो आपको डेली इस प्रकार के वीडियो देखने होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you, जय हिंद, जय भारत।